बच्चों कैसे हो आप लोग? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। अभी हमारे पास class 10th विज्ञान का एनसीईआरटी पर आधारित अग्रवाल का अनसोल्ड है 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए। देखिए हमने 2023 के जो सेट हैं उन सभी को मैंने करा दिया है, लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। और आज से हम 2022 के सेट्स को स्टार्ट करने वाले हैं और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सेट्स को पढ़ना, ठीक है। 2022 के सेट्स को पढ़ेंगे। 2022 का set 1 ई बी जे है, ठीक है, बी जे। आपके पास किसी भी प्रकाशन का अनसोल्ड हो जस्ट आप वहाँ पर देख लेना, ये कोड देख लेना, ठीक है, set 1 बी जे और 2022, ठीक है, ये चीज़ आपको देख लेनी है, मेन चीज़ यही होती है, ठीक है। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक प्रॉमिस लेना चाहता हूँ और मैं आपको एक प्रॉमिस करूँगा, आप मुझसे एक प्रॉमिस करना। देखिए आपको पूरा का पूरा वीडियो देखना है, ये आप मुझसे प्रॉमिस करो और मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ कि मैं जो भी पढ़ाऊँगा वो आपको सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है। वीडियो को स्किप करके मत देखा करो, पूरा का पूरा वीडियो देखा करो। और वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना। जितने भी 2022 के सेट हैं उन सभी को कराऊंगा, तो सब्सक्राइब कर लो जिससे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। चलिए देखिए, इसके पहले हम फिजिक्स के जो है न्यूमेरिकल्स को करेंगे, ठीक है, सब कुछ करेंगे बिल्कुल डीपली, ठीक है। चलिए देखिए, इसके पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं क्या है। इसका पहला क्वेश्चन है, स्क्रीन पर आपको दिख जाएगा, ठीक है, वहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा है कि अवतल दर्पण के मुख्य अक्ष पर ध्रुव से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब वस्तु पर ही बनता है, दर्पण की फोकस दूरी क्या होगी? ये पहला है। और इसका दूसरा भी क्वेश्चन कह रहा है कि 40 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या ज्ञात कीजिए। दो दो नंबर में है ये, ठीक है। चलिए देखिए, फोकस दूरी बतानी है। चलिए देखिए पहले क्वेश्चन को देखना है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 1, हमारे पास कौन सा दर्पण है बेटा? अवतल दर्पण है, ठीक है। तो अवतल दर्पण सर्वप्रथम बना लेंगे। देखो अवतल दर्पण आपको पता है ना, एक गो, खोखले गोले का कटा भाग होता है और इसमें क्या होता है कि बाहरी तल पर कलाई कर दी जाती है, कलाई कर दी जाती है यानी कि पॉलिश कर दी जाती है, चिकना चिकना बना दिया जाता है इस तरीके से। और इसका एक मुख्य अक्ष भी होता है कुछ इस तरीके से, ठीक है। चित्र बना करके बिल्कुल समझेंगे डीपली। यहाँ पर आपको पता है ध्रुव होगा, यहाँ पर सेंटर होगा और सेंटर यानी कि केंद्र और वक्रता केंद्र और ध्रुव के बीच में फोकस एफ होता है, ठीक है। इसमें आप एक चीज़ गौर करिए, इसमें बताया गया है कि 30 सेंटीमीटर ध्रुव से ध्रुव से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब वस्तु पर ही बनता है। देखो यहाँ से यहाँ तक 30 सेंटीमीटर की दूरी बताई गई है और जो वस्तु का प्रतिबिंब बन रहा है, प्रतिबिंब दर प्रतिबिंब जो है वस्तु पर ही बनता है। देखो यहाँ पर जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर मेरा के, केंद्र के ऊपर मैंने क्या करी, एक वस्तु रख दी, ठीक है। तो यहाँ से जो प्रतिबिंब बनेगा वो कहाँ पर बनेगा, केंद्र यहाँ पर ही बनेगा, ठीक है, यहीं पर बनेगा। ऐसा कब होता है, जब वस्तु केंद्र पर रखी होती है बेटा। देखिए जब वस्तु केंद्र पर रखी हो तभी जाकर के प्रतिबिंब वस्तु पर बनता है। बताया गया है कि जो वस्तु का प्रतिबिंब है वो केंद्र पर ही बन, जहाँ पर वस्तु बन रही है ना वहीं पर बनता है, प्रतिबिंब वस्तु पर ही बनता है। सबसे पहले आप ऐसे करके देखिए किरणारेख खींच सकते हैं, देखिए आपको दिखा सकता हूँ मैं कुछ इस तरीके से। और जब आप यहाँ से डालेंगे तो परावर्तन के बाद यहाँ पर देख सकते हो आप, देखो यहीं पर बना कि नहीं बना। ऐसा कब संभव है? जब वस्तु केंद्र पर रखी हो। जब वस्तु केंद्र पर रखी होगी तो प्रतिबिंब भी वस्तु के पास ही बनेगा, ठीक है। तो ये मान लीजिए ए बी वस्तु है, ठीक है, और इसका जो प्रतिबिंब बना वो बी डैश ए डैश बना, कुछ इस तरीके से। देख सकते हैं कि जहां पर वस्तु रखी है वहीं पर प्रतिबिंब बना है। और बताया गया है कि 30 सेंटीमीटर दूरी पर वस्तु रखी है, ध्रुव से 30 सेंटीमीटर दूरी पर। देखिए यहाँ पर रेड कलर से बताता हूँ मैं आपको, ये ध्रुव है, ये हमारी वस्तु है। कहने का मतलब यहाँ से यहाँ तक जो है ना वो 30 सेंटीमीटर है, 30 सेंटीमीटर है, ठीक है। और जो प्रतिबिंब बन रहा है फिर वो भी 30 सेंटीमीटर ही, 30 सेंटीमीटर दूर ही बनेगा, है कि नहीं? आपको पता है ना कि जहाँ पर वस्तु है वहीं पर प्रतिबिंब बन रहा है। इसका मतलब अगर वस्तु 30 सेंटीमीटर दूरी पर है तो प्रतिबिंब भी 30 सेंटीमीटर दूरी पर बनेगा। कहने का तात्पर्य यहाँ पर देखिए अर्थ <clears throat> दिया है, देखिए दिया है, हमें बताया गया है कि वस्तु जो है, ये वस्तु जो है ध्रुव से 30 सेंटीमीटर दूरी पर रखी है, यानी कि जो वस्तु की स्थिति है, वस्तु की जो दूरी है वो 30 सेंटीमीटर है। तो लिख दो यहाँ पर वस्तु की स्थिति या वस्तु की दूरी, वस्तु की दूरी अर्थात u हमें कितना दिया गया है, 30 सेंटीमीटर दिया गया है, ठीक है। और आपको पता है अवतल दर्पण है तो माइनस में ही लेना है। और उसकी, उसके बाद बताया गया है कि जो प्रतिबिंब है, प्रतिबिंब कहाँ पर बन रहा है, प्रतिबिंब की दूरी कितनी है, वो भी 30 सेंटीमीटर ही पर ही है। जहाँ पर वस्तु बन रही है वहीं पर प्रतिबिंब बन रहा है। इसका मतलब जो प्रतिबिंब की दूरी होगी वो भी 30 ही होगी। प्रतिबिंब की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी अर्थात v कितना है, वो भी 30 है। आपको माइनस में ही लेना है सब कुछ, ठीक है। आपको बता, आपको निकालना है फोकस दूरी, दर्पण की फोकस दूरी। तब दर्पण की फोकस दूरी, देखिए दर्पण की फोकस दूरी यानी कि एफ हमको पता करना है। देखिए बहुत ही आसान है, ठीक है। आपको पता है दर्पण है तो दर्पण का सूत्र लगा दो, तो लिखो दर्पण के सूत्र से आपको पता है दर्पण का सूत्र होता है वन अपॉन एफ बराबर one upon V plus one upon U, ये होता है ना। देखो यहाँ से एफ मिल जाएगा, यहाँ पर वन अपॉन बी, बी कितना है माइनस का तीस है, और ये भी माइनस का ही, यू भी माइनस तीस है। तो सिंप्लीफाई कीजिए। देखिए कुछ बच्चे क्या करते हैं माइनस का नीचे लिखते हैं, एक्चुअली वो गुणा में होता है, ठीक है, तो ऊपर ही माइनस का साइन लिखा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। माइनस का तो तीस है लेकिन ये ऊपर होगा माइनस, और ये हो जाएगा माइनस का एक बटा तीस प्लस माइनस हो जाएगा माइनस, और यहाँ से अगर आप सिंप्लीफाई करते जाएंगे तो ये हो जाएगा तीस इक्कम तीस, तीस इक्कम तीस, और आमने सामने करा देंगे तो तीन तीन नौ और नौ सौ, ठीक है। तो वन अपॉन एफ बराबर तीस और तीस हो जाएंगे साठ बटा नौ सौ, और ये कट जाएंगे हमारे तीन दूना छः और तीन तिया नौ, दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो पंचे दस, यानी एफ की इधर गुणा करा देंगे तो एफ बराबर आ जाएगा माइनस का पंद्रह सेंटीमीटर।
अतः दर्पण की फोकस दूरी कितनी आ गई, 15 सेंटीमीटर। अतः दर्पण की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर होगी या है, ठीक है। ये हमारा पहले वाले का उत्तर होगा, पहले वाला जो उप जो का है ना का, उसका उत्तर है। और उसमें खा में हमको दिया गया है, देखिए खा, खा भी 2 नंबर का दिया गया है, खा है प्रश्न खा। इसमें क्या है, हमको वक्रता, हमको बोला गया है कि 40 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या ज्ञात कीजिए। अच्छा, अवतल दर्पण है और फोकस दूरी हमको दी गई है, हमको फोकस दूरी कितनी दी गई है, 40 दी गई है बेटा, 40 सेंटीमीटर। और आपको पता है कौन सा दर्पण है, अवतल है तो माइनस होगा। हमको बताना है त्रिज्या यानी कि आर क्या होगा, ठीक है। देखो कितना आसान है, आपको पता है आर और एफ में संबंध, वक्रता त्रिज्या और फोकस दूरी में संबंध होता है आर बराबर टू एफ। ये वक्रता त्रिज्या और फोकस दूरी के बीच संबंध होता है। आर, आर हमें निकालना है टू एफ, एफ हमारा माइनस का 40 है, इसका मतलब हमारा आर बराबर चार दूना आठ यानी अस्सी, चालीस दूना अस्सी सेंटीमीटर आएगा। अर्थात जो हमारी वक्रता, जो वक्रता त्रिज्या आएगी वो कितनी आएगी, 80 सेंटीमीटर आएगी। अतः वक्रता त्रिज्या, अतः वक्रता त्रिज्या 80 सेंटीमीटर। समझ में आया ये पूरा पूरा क्वेश्चन? अगर समझ में आया तो कमेंट में बताना। सब कुछ जो कहीं पर भी डाउट रह जाए ना तो कमेंट कीजिए आप, ठीक है। आपके कमेंट का रिप्लाई किया जाएगा। पहली बात तो कोई डाउट रहेगा नहीं, मैं इतना जो है बढ़िया से एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए इसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन है उसको भी देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी का कोई अवतल लेंस, अवतल लेंस है, किसी वस्तु का प्रतिबिंब लेंस से 10 सेंटीमीटर दूरी पर बनाता है, वस्तु लेंस से कितनी दूरी पर स्थित है, किरण आरेख भी बनाइए। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए किरण आरेख भी बनाना है। कुछ बच्चे क्या करते हैं, न्यूमेरिकल तो सोल्व कर देते हैं लेकिन किरण आरेख नहीं बना पाते हैं, उसमें बहुत समस्या होती है। देखिए किरण आरेख कैसे बनाएंगे, सबसे पहले मैं आपको किरण आरेख खींच के दिखाता हूँ। किरण आरेख देखो, कोई भी किरण आरेख हो, कोई भी, बिल्कुल सेम होता है प्रोसेस। देखो पहले क्या है हमारे पास, कौन सा लेंस है, हाँ, अवतल लेंस है, ठीक है। तो अवतल लेंस कैसा होता है ये बताओ मुझे। अवतल लेंस कुछ इस तरीके से होता है, बीच में पतला होता है और किनारे पर मोटा होता है, कुछ इस तरीके से। देखिए बीच में क्या है, दबा हुआ है और किनारे जो है मोटा है, किनारे किनारे है कि नहीं, तो ये अवतल लेंस होता है। यहाँ पर जो है इसका यहाँ पर क्या होता है, केंद्र होता है। इसे केंद्र को हम ओ कह सकते हैं या सी कह सकते हो आप, सी, ठीक है। तो इसका एक भी, इसका भी एक मुख्य अक्ष होगा, जैसे मैंने पीछे किया था, इसका भी एक मुख्य अक्ष होगा। और यहाँ पर सी है तो यहाँ पर एफ होगा पहला फोकस, और ये एफ का ठीक है, ये एफ है। और यहाँ पर मान लो दूसरा फोकस, इधर एफ डैश होता है, इधर टू एफ डैश होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ से ये फोकस है, ठीक है, पहला फोकस है, फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर है। अच्छा, ये केंद्र से यहाँ तक की दूरी कितनी है, 15 सेंटीमीटर है। इसे ब्लू पेन से बताऊंगा, देखो यहाँ से यहाँ तक 15 सेंटीमीटर, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। और पहले तो यहाँ पर चित्र बना लो, ठीक है, चित्र बना लो यहाँ पर किस तरीके से किरण आरेख खींच लो। देखो यहाँ पर सबसे पहले एक वस्तु रखी होगी, वो आप अगर समांतर डालेंगे तो वो अपने मार्ग से विचलित हो जाएगी। इसे ऐसे जाना चाहिए था, लेकिन क्या हो गई, ये अपने मार्ग से विचलित हो गई, इस तरीके से इधर चली गई, ठीक है। और आप अब जब इसके केंद्र से डालेंगे, ऐसे केंद्र से, तो जहाँ पर ये जाएगी ना वहीं पर उसी मार्ग से वापस आ जाएगी। जैसे इस मार्ग से गई और इसी मार्ग से वापस आ जाएगी। केंद्र से ऐसा ही होता है, जिस मार्ग से जाती है उसी मार्ग से वापस आती है। और अगर आप देखें तो प्रतिबिंब कहीं यहाँ पर बनेगा नहीं, इधर बनेगा आप, ठीक है। तो इधर इससे अगर अटैच्ड करेंगे तो यहाँ पर बनेगा प्रतिबिंब कुछ इस तरीके से यहाँ पर, ठीक है। ये ए बी वस्तु है हमारी, प्रतिबिंब हमारा यहाँ पर बना, देखो ए डैश और बी डैश, ठीक है, प्रतिबिंब हमारा यहाँ पर बना, ठीक है, इतना प्रतिबिंब यहाँ पर बना। और बताया गया है कि 10 सेंटीमीटर दूरी पर बनता है प्रतिबिंब, लेंस से 10 सेंटीमीटर दूरी पर बनता है। यहाँ पर प्रतिबिंब बना, कहने का तात्पर्य यहाँ से यहाँ से यहाँ तक जो है 10 सेंटीमीटर दूरी होगी, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक 10 सेंटीमीटर दूरी है। और फोकस दूरी यहाँ से यहाँ तक 15 सेंटीमीटर है, ठीक है। चलिए ये आपको किरण आरेख खींचना था इस तरीके से, ठीक है। चलिए अब इसके न्यूमेरिकल को कर लेते हैं। हमसे पूछा गया है कि वस्तु लेंस से कितनी दूरी पर है, यानी कि वस्तु की स्थिति हमको बतानी है कि यहाँ से, मतलब यहाँ से मान लीजिए यहाँ तक मैंने वस्तु रखी तो हमको यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी होगी ये बताना है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। चलिए इसका हल करते हैं, यहाँ से सॉल्यूशन करते हैं। देखो सबसे पहले लिखो दिया है, दिया है। पहले बात तो यहाँ पर कौन सा लेंस है, उत्तल अवतल लेंस है, ठीक है, अवतल लेंस है। और फोकस दूरी हमको दी गई है 15, जो फोकस दूरी हमको दी गई है वो है 15 सेंटीमीटर। और उत्तल लेंस है तो एफ जो होता है प्लस में होता है, नहीं उत्तल लेंस नहीं है, अवतल लेंस है ना, तो आ माइनस में होगा, फिर माइनस में होगा, ठीक है। और प्रतिबिंब लेंस से 10 सेंटीमीटर दूरी पर बनता है, यानी कि जो प्रतिबिंब की जो स्थिति है वो 10 सेंटीमीटर है। प्रतिबिंब की स्थिति यानी कि वी हमको कितनी दी गई है, 10 सेंटीमीटर, ये भी माइनस में लेनी है। आपको आपको निकालना है वस्तु लेंस से कितनी दूरी पर बनता है, यानी कि वस्तु की स्थिति यानी यू हमको पता करना है। समझ गए, हमको फोकस दूरी दी गई, प्रतिबिंब बताया गया इतनी दूरी पर बनता है, हमको हमको जो है वस्तु बतानी है कितनी दूरी पर बनेगी। चलिए लेंस के सूत्र लगाओ, यहाँ पर लेंस है तो लेंस का फॉर्मूला लगाओ। लेंस के सूत्र से, लेंस का सूत्र होता है वन अपॉन एफ बराबर one upon B minus one upon U, ठीक है। देखो वन अपॉन एफ, एफ कितना है हमारा, माइनस का पंद्रह है, माइनस ऊपर लेना है, और ये माइनस का दस है बी, ये माइनस वन अपॉन यू, ठीक है। यहाँ से हमारा माइनस वन अपॉन यू बराबर हमारा कितना है, माइनस का एक बटा पंद्रह, माइनस का इधर आएगा तो ये हो जाएगा एक बटा दस, माइनस का प्लस का, और कुछ इस तरीके से। सॉल्यूशन करना आता है कि नहीं आता है, सॉल्यूशन करना आना चाहिए देखिए, ठीक है। और ये पंद्रह एकम पंद्रह और पंद्रह दशामन एक सौ पचास, ठीक है। अब यहाँ से देखेंगे अगर आप तो हमारा आ जाएगा पंद्रह प्लस माइनस है माइनस हो जाएगा, तो पंद्रह से दस गया पाँच बचा है, नीचे हमारा पंद्रह है, सॉरी डेढ़ सौ है, पाँच एक पाँच, पाँच तिया पंद्रह, यू की इधर गुणा करा देंगे तो यू बराबर आ जाएगा माइनस का तीस सेंटीमीटर। अतः वस्तु, अतः वस्तु की दूरी तीस सेमी होगी, ठीक है, समझ गए। तो कहने का तात्पर्य ये है कि यहाँ पर हमने वस्तु को रखा था तो केंद्र से लेकर के यहाँ तक की जो दूरी है, ये लेंस है ना, लेंस से यहाँ तक की जो दूरी है वो तीस सेंटीमीटर होगी, ठीक है, समझ गए। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन बहुत शानदार क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन है, तीसरा न्यूमेरिकल है एक्चुअली। इसमें क्या है, <clears throat> देखिए क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है विद्युत चैप्टर से। क्वेश्चन कह रहा है कि दो ओम, तीन ओम तथा पाँच ओम के प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है। यदि संयोजन के दोनों सिरों पर तीस वोल्ट का विभवांतर लगा हो तो प्रत्येक प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर ज्ञात करना है। चलिए देखिए, हमारे पास तीन प्रतिरोध दिए गए हैं हमको, ठीक है। यहाँ पर पहला जो प्रतिरोध है, लिखो पहले दिया है, मैं वैसे ही करा रहा हूँ जैसे आपको बोर्ड में करना है, बिल्कुल ठीक है, ऐसे ही आपको करना है बोर्ड में। क्या क्या दिया गया है हमको, पहला प्रतिरोध, पहला प्रतिरोध मान लेना है आर वन है, वो हमें तीन ओम दिया गया है। दूसरा प्रतिरोध are to हमें दिया गया है तीन, ये दो है, ठीक है, दो है, पहला प्रतिरोध दो है और ये वाला दूसरा तीन है, और जो तीसरा प्रतिरोध है वो है पाँच ओम, ठीक है। इन्हें श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है। या और, और क्या दिया गया है हमें, संयोजन दोनों सिरों पर तीस वोल्ट का विभवांतर लगा है। अच्छा, वोल्ट यानी कि विभवांतर हमको दिया गया है तीस वोल्ट, ठीक है, ये चीज़ें हमको दी गई हैं। तब, तब हमको बताना है कि प्रत्येक प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर, प्रत्येक प्रतिरोध इसके बीच कितना विभवांतर होगा, इसके बीच विभवांतर कितना होगा, इसके बीच कितना विभवांतर होगा, हमको निकालना है। तो प्रत्येक प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर के बीच विभवांतर हमको निकालना है, ठीक है। इसके लिए विभवांतर कितना होगा, इसके लिए कितना विभवांतर होगा, इसके लिए कितना विभवांतर होगा। विभवांतर निकालने के लिए आपको धारा पता होनी चाहिए। तो पहले तो धारा निकालेंगे। सबसे पहले देखो, सर्वप्रथम सर्वप्रथम जो आर वन है, are to है और आर थ्री कौन से क्रम में है? श्रेणी क्रम में है, श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, में है, ठीक है। अगर ये श्रेणी क्रम में है तो हमारा जो तुल्य प्रतिरोध होगा, इसलिए इसलिए तुल्य प्रतिरोध, ये तुल्य प्रतिरोध आर बराबर इनको जोड़ने पर मिलेगा R one plus R two plus R three, है कि नहीं। इनको जोड़ने पर हमें तुल्य प्रतिरोध मिलेगा। तो ये देखिए आर वन कितना है हमारा, दो है, और ये तीन है are to, are three हमारा पाँच है। तो कहने का मतलब तुल्य प्रतिरोध हमारा आ जाएगा तीन दो पाँच पाँच दस ओम। आप देख सकते हैं कि भैया हमारा जो तुल्य प्रतिरोध आया है वो दस ओम आया है। अब हमें तुल्य प्रतिरोध पता चल गया और यहाँ पर विभवांतर पता चल गया, तो हम धारा निकाल सकते हैं आराम से। तो देखो, चूंकि चूंकि आप जानते हैं कि आर बराबर बी अपॉन आई होता है, ठीक है। आर कितना है हमारा, आर हमारा दस है, बी कितना विभवांतर है, तीस वोल्ट है, तो तीस वोल्ट बटा आई। अब धारा निकाल लेंगे, फिर उसके बाद प्रत्येक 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 प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर भी पता चल जाएगा। देखिए ये जीरो से जीरो कट जाएगा, आई कम आई और ये तीन, धारा है इसलिए एम्पेयर में ही आएगी। देखो धारा आ गई हमारी, धारा पूरे के पूरे जो परिपथ है उसमें तीन एम्पेयर की धारा बह रही है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कि आर वन के आर वन के सिरों के बीच विभवांतर कितना होगा, ठीक है। आर वन पर विभवांतर, विभवांतर निकालना है ना, तो आपको पता है आर बराबर क्या होता है, बी अपॉन आई फार्मूला होता है। देखो आर हमको कितना, आर वन, हमको आर वन का निकाल रहे हैं तो आर वन यहाँ पर रखना पड़ेगा। आर वन देखो आर वन कितना हमको दिया गया है, दो दिया गया है, कितना है, दो है, दो है ना, दो, तो यहाँ पर हमको दो रख देना है। और बी कितना विभवांतर है, अच्छा विभवांतर जो निकालना है ना हमको, आई हमें तीन दिया गया है, तो इसके बटे में कुछ तो वन होगा, बी की एक से गुणा हो जाएगी बी और तीन दूना छः वोल्ट। यानी कि जो पहला प्रतिरोध आर वन है उसके सिरों के बीच छः वोल्ट का विभवांतर है। अब are to पर आते हैं, are to पर भी are to का विभवांतर निकालते हैं, are to पर विभवांतर, पर विभवांतर are to बराबर बी अपॉन आई। देखो are to, are to हमें कितना दिया गया है, तीन दिया गया है, ठीक है, तो यहाँ पर तीन लिख दो और बी कितना है, बी हमारा, बी तो निकालना है यार, आई कितना है, आई हमें तीन दिया गया है, तो इसके बटे में कुछ तो वन, बी की आई से गुणा होगी तो बी बराबर तीन तिया नौ वोल्ट आ जाएगा, ठीक है। अगला वाला आप खुद कर सकते हैं, नहीं तो कहो तो बता दूं मैं आपको, चलिए बता देता हूं अगला वाला। देखिए आर थ्री पर विभवांतर देख लेते हैं क्या होगा। आर थ्री पर विभवांतर, आर थ्री पर तीनों पर बताया गया था, ठीक है, तीनों पर विभवांतर निकालना है। तो आर थ्री बराबर हो जाएगा बी अपॉन आई। देखो आर थ्री हमको दिया गया है, आर थ्री कितना है, पाँच है, ठीक है, पाँच पाँच है हमारा, बी बताना है, आई हमारा तीन है, इसके बटे में तो वन, बी की बी से गुणा हो जाएगी, बी कम बी और तिपच पंद्रह, पंद्रह वोल्ट। तो हमारे देख सकते हैं आ गए भैया, पहला जो आएगा आर वन पर आया मेरा विभवांतर छः वोल्ट और are to पर विभवांतर नौ वोल्ट और आर थ्री पर विभवांतर पंद्रह वोल्ट आया, ठीक है। चलिए देखिए अब इसके बाद जो हमारे क्वेश्चन हैं अगले वाले उनको भी देख लेते हैं। देखिए हमने दो हज़ार दो हज़ार तेईस मैथ के जो सेट हैं उन सभी को करा दिया है। अगर आपने वीडियोस नहीं देखी तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन कंप्लीट होता है, उसके बाद चौथा क्वेश्चन थ्योरी बेस्ड है, ये नहीं कराऊंगा। इसके बाद जो अथवा क्वेश्चन, चौथे का जो अथवा है ना वो बढ़िया क्वेश्चन है, वो न्यूमेरिकल से संबंधित है, वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। थ्योरी आप खुद कंप्लीट कर लीजिएगा, यहाँ पर लिखवा नहीं रहा हूँ मैं, आप थ्योरी तो आपको पता ही है, वो आप अपने टीचर से पूछ लेना, या आपको है ना, आपको हो अगर कमेंट करो तो मैं खुद जो है इसकी थ्योरी बता दूंगा पूरी की पूरी, ठीक है। चलिए देखिए अथवा वाला क्वेश्चन क्या है, कह रहा है कि किसी परिपथ में पाँच एम्पियर धारा आठ सेकेंड तक प्रवाहित की जाती है। आपके पास कोई परिपथ है, उसमें पाँच एम्पियर की धारा आठ सेकंड तक प्रभावित की जाती है। इस समयांतर में, इस समय अंतर में परिपथ में कुल कितने इलेक्ट्रॉन गुजरते हैं, यानी कि इस समय में अगर आप एक परिपथ में पाँच एम्पियर की धारा आठ सेकंड तक प्रभावित करेंगे, ठीक है, प्रवाहित करेंगे, तो उसमें कुल कितने इलेक्ट्रॉन गुजरेंगे, ठीक है। यदि परिपथ का प्रतिरोध बीस ओम हो तो उसमें उत्पन्न ऊष्मा की गणना भी करनी है, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन बढ़िया सा क्वेश्चन है। देखो इसमें सबसे पहले अथवा वाला क्वेश्चन है, इसमें सबसे पहले देखो दिया है, क्या दिया गया पहले वो लिखो, उसके बाद करेंगे। दिया है हमको, दिया गया है यहाँ पर पाँच एम्पियर धारा। अच्छा धारा कितनी दी गई है, और पाँच एम्पियर दी गई है। धारा यानी आई बराबर है पाँच एम्पियर, एम्पियर को ए एम पी लिख दो शॉर्टकट में, ठीक है। आगे हमको बताया गया है कि आठ सेकंड, यानी सेकंड का मतलब टाइम, यानी समय, तो जो समय हमको दिया गया है, जो टाइम दिया गया है, वो हमको दिया गया आठ सेकंड, ठीक है। और हमको बताने हैं कुल कितने इलेक्ट्रॉन, यानी इलेक्ट्रॉनों की संख्या बतानी है। तब इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या यानी कि एन हमको बताना है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। चलिए देखिए बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। देखिए कैसे होगा, आप जानते हो कि Q बराबर क्या होता है, Q बराबर होता है एन ई होता है, ठीक है, और ये आप जानते हो, ठीक है, ये आप ऐसे करके लिख लो, जानते हो आप, चूंकि आप जानते हो। और I बराबर क्या होता है, Q upon I बराबर होता है Q upon T, ठीक है।
क्यू तो हमको नहीं चाहिए, तो देखो यहाँ पर इसलिए आई बराबर हमको दे देखो एन चाहिए ना, तो ये देखिए क्यू बराबर एन ई होता है ना, तो इस क्यू की जगह पर हम एन ई लिख सकते हैं, नीचे हमारा टी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हमें एन निकल निकालना है, मिल जाएगा, ठीक है। आई पता है, टी पता है, ई नहीं पता, ई तो आपको पता होगा ना, ई क्या होता है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश। याद रखिएगा जो ई है, ई का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन पर आवेश। ई हमें, ई का मान जो होता है वो होता है वन पॉइंट सिक्स गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम। देखो ये अगर आपका न्यूमेरिकल आया तो उसमें इसका मान दे दिया जाता है, जैसे कि यहाँ पर अभी दिया गया है इलेक्ट्रॉन पर आवेश। वैसे आप याद कर सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है 1.6 point six into ten the power of minus nineteen coulomb, ठीक है। चलिए देखिए अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं। देखो आई, आई हमारा पाँच है, एन, एन तो हमको निकालना है ना, ई, ई कितना है वन पॉइंट सिक्स इंटू, मान याद कर लीजिए, ई का मान इतना होता है, टाइम, टाइम कितना है आठ सेकंड है, ठीक है। ऊपर देखिए आठ सेकंड। अब इसके बटे में कुछ नहीं तो वन, इसकी यहाँ से करा देंगे, पहले इसकी करा दो, तो n into one point six गुणा दस की पावर माइनस का उन्नीस, और ये पाँच अठा चालीस हो जाएगा, पाँच अठे चालीस, और यहाँ पर हम ठीक है <clears throat> चालीस को आप लिख सकते हो, या ऐसा करो इसको ऐसे ही लिख दो, एन बराबर हमारा कितना है चालीस है, ये गुणा में है तो इधर आएगा बट्टे में आ जाएगा, ठीक है। ये मैंने यहाँ पर दोबारा दो, देखिए दो बार लिख दिया, आपको एक बार ही लिखना, तो इसको मैं मत मानिए या इसको मान लो। देखो ये गुणा में है तो इधर बटे में आ गया। अब देखो यहाँ पर इसका पॉइंट काटेंगे तो नीचे दस बढ़ेगा और दस जो है ऊपर गुणा कर लेगा, तो ऊपर हमारा आ जाएगा चार सौ, नीचे हमारा सोलह, और ये ऊपर कितना है वन टेन दी पावर माइनस नौ माइनस उन्नीस, और ये जीरो से जीरो कट जाएगा, सोलह है ना, ये सोलह है, सेट सोलह है, तो आप काट सकते हैं सोलह एकम सोलह, चार से काट दो, चार एकम चार और चार चुके सोलह, और चार दूना आठ, नौ दस, चार पंचे बीस, यानी कि पच्चीस गुणा एक बटा दस की पावर माइनस उन्नीस आएगा, ठीक है। एन बराबर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, बाकी आप इसको लिख सकते हो पच्चीस गुणा दस की पावर प्लस उन्नीस, माइनस का ऊपर जाएगा ना तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो इतना आप छोड़ सकते हो या आप इतना भी छोड़ सकते हो। इसका अगर आप इतना ना निकालें तो इसके बाद आप ऐसे कर सकते हैं, एन बराबर आ, इसका ऐसे हो जाएगा, इसको लिख सकते हो आप पच्चीस है ना, पच्चीस, चलो ऐसा ही लिख दो यहाँ पर, इतना छोड़ दो, ठीक है, इतना ही छोड़ दो, ठीक है, इतना छोड़ दो, ठीक है। सिंप्लीफिकेशन अगर आपको समझ में नहीं आया है तो मैं यहाँ पर फिर से रिपीट कर देता हूँ। देखिए यहाँ से मैं आपको फिर से रिपीट करके दिखाता हूँ। देखो यहाँ पर हमें लगता है आपको समझ में नहीं आया, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ से चालीस ये गुणा में था ना, तो इधर बटे में आ गया, ठीक है। अब मैंने क्या किया, इसका पॉइंट काटा तो नीचे दस बढ़ा, सबसे नीचे वाला सबसे ऊपर गुणा कर लेगा, तो देखो चालीस की दस से गुणा हो जाएगी तो हो जाएगा चार सौ, ठीक है, बटा हमारा नीचे कितना था सोलह गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस, ठीक है। देखो अब हमने क्या किया, यहाँ पर काटा, यहाँ पर चार चक्कू सोलह काटा और चार इक्कम चार और चार दूना आठ, चार पंचे बीस, यानी कि पच्चीस, ठीक है। और बटे में हमारा क्या था, बटे में हमारा है दस की पावर माइनस उन्नीस, ठीक है। एन बराबर हमारा देखो पच्चीस गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस ऊपर जाएगा तो माइनस की घात जो होती प्लस हो जाएगी, ठीक है, प्लस उन्नीस हो जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने सोल्यूशन किया है यहाँ पर, समझ गए। चलिए I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, बहुत ही आसान है, देखो सोल्यूशन करना आपको आना चाहिए, ठीक है। चलिए इसके बाद जो इसका अगला इसी में है, ठीक है, इसी में इसका अगला क्वेश्चन भी पूछा गया है, इसी में अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ है। इसमें बताया गया है कि यदि परिपथ का प्रतिरोध दस ओम हो, परिपथ का प्रतिरोध तथा दिया है प्रतिरोध हमको अभी आर ओ आर दिया गया है बीस ओम, ठीक है, बीस ओम दिया गया है, और उसमें उत्पन्न ऊष्मा की गणना करनी है, यानी कि ऊष्मा हमको निकालनी है, ऊष्मा यानी एच क्या होगा, ठीक है, एच हमको पता करना है। देखो एच बराबर क्या होता है, I square R into T, ठीक है, ये होता है आई स्क्वायर। आई हमने कितना निकाला था, आई बराबर हमको दिया गया है एक्चुअली, ठीक है, हमको दिया गया है पाँच एम्पियर। आप अगर देखें तो धारा जो दी गई है आई बराबर पाँच एम्पियर दिया दिया गया है, ठीक है, पाँच एम्पियर। तो आई की जगह पर पाँच रख दो, स्क्वायर स्क्वायर लगा दो, आर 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 हमें अभी बीस दिया गया है और टी हमें आठ सेकंड दिया गया है, तो ये जगह पचम पच्चीस गुणा बीस गुणा आठ, तो एच बराबर पच्चीस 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 दुना पचास गुणा आठ, यानी एच बराबर आठ पंजे चालीस, और ये कुछ इस तरीके से आएगा। हीटिंग इतने जूल आ जाएगी, ठीक है। एच ऊष्मा जो आएगी वो आ जाएगी चार हज़ार जूल, ठीक है, ऊष्मा निकल गई। तो इस तरीके से पूरा का पूरा जो है इसके फिजिक्स के जो न्यूमेरिकल्स हैं वो ख़त्म होते हैं। बाकी इसके बाद जो आता है उपखंड खा आता है केमिस्ट्री के। चलिए आज मैं इसको भी बता दूंगा कि किस तरीके से आपको आई यू पी ए सी नाम करना है, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन है इसी का उपखंड खा में, निम्नलिखित यौगिकों के आई यू पी ए सी प्रणाली में नाम लिखिए।
ठीक है, पहला है इसमें C H three C H two C H two C H three और दूसरा दिया गया C H three C double O H. हमको इनका आई यू पी ए सी नाम लिखना है। देखो यहाँ पर कैसे करते हैं इसको, देखिए बहुत ही आसान होता है आई यू पी ए सी नाम लिखना, बहुत आसान। पांचवें का है, अगर आपको आई यू पी ए सी नाम नहीं आता है ना तो आप कमेंट कीजिए, मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको आई यू पी ए सी नाम बताऊंगा, और मैं जब बता दूंगा ना तो आपको समझ में आ जाएगा आई यू पी ए सी। देखिए अभी समझने का कोशिश करना आप, ठीक है, बहुत ही आसान वैसे तो है। हमको दिया गया है, इसका पहला है C H three C H two C H two C H three, ये हमको दिया गया है। अब देखो यहाँ पर आई यू पी ए सी कितना आसान है, देखो आई यू पी ए सी नाम देखो कैसे होगा। कार्बन पहले गिनो कितने हैं, एक दो तीन चार, कितने कार्बन है, चार कार्बन है। तो चार को क्या बोलते हैं, मे मेथ एथ प्रॉप ब्यूट, यानी ब्यूट बोलते हैं ना, तो ब्यूट हो जाएगा। और इसमें अगर आप देखेंगे तो एक एक बंद की ही साझेदारी होगी, यानी एन हो जाएगा, तो ब्यूट प्लस एन यानी ब्यूटेन हो जाएगा इसका, ठीक है, ब्यूटेन। ठीक है, अगर अभी आपको समझ में नहीं आया तो कमेंट कीजिए, उसमें स्पेशली मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। इसी वीडियो में समझाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है, वो डीपली यहाँ पर बताऊंगा मैं उसमें बिल्कुल कि मैथ है तो प्रॉप ब्यूटी है सब कुछ, कार्बन क्या होता है, किस तरीके से गिनते हैं, वो सब कुछ। आगे जो दूसरा इसका है वो कह रहा है कि C H three C double O H. अब इसका बताओ क्या होगा। देखो आई यू पी ए सी कितना आसान है, देखो अभी लिखता हूँ मैं आई यू पी ए सी नाम। सबसे पहले कार्बन गिनो, कार्बन हमारा एक दो कार्बन है, तो मेथ एथ, एथ बोलेंगे तो एथ, और ये हो जाएगा देखो एथ, और एक एक बंदी ही साझेदारी होगी तो एथेन प्लस, देखो सी डबल ओ एच होता है तो सी डबल ओ एच को क्या बोलते हैं, ओइक, क्या बोलते हैं, ओइक। तो एथेन प्लस ओइक यानी एथेनोइक, एथेनोइक अम्ल, समझ गए, एथेनोइक अम्ल। इस तरीके से आई यू पी ए सी करना है, क्योंकि सी डबल ओ एच होता है ना, सी डबल ओ एच उसको ओइक बोलते हैं, तो उसमें ओइक जोड़ दो, एथेन में ओइक जोड़ोगे तो एथेनोइक अम्ल हो जाएगा, एथेनोइक हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए खा, जो छठे का खा है उसको देख लेते हैं क्या है। देखो इसमें क्या है, हमको एक रिएक्शन दी गई है, ठीक है, निम्नलिखित रासायनिक समीकरण को पूर्ण कीजिए, ठीक है, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। बताया गया है कि निम्नलिखित रासायनिक समीकरण को पूर्ण कीजिए, ठीक है, पूर्ण करना है सिर्फ और सिर्फ, ठीक है। पहला इसमें C H three C double O H plus C two H five O H सांद्र H two S O four की उपस्थिति में क्या बनाएगा, और उसके बाद दूसरा है C two H five B R plus K O H जलीय है, ठीक है, ये क्या बनाएगा। पहले वाले को देख लेते हैं क्या है, बहुत ही आसान है, ठीक है, बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा। क्या है, मैं दिया गया C H three C double O H, ठीक है, plus C two H five O H, ठीक है, यहाँ सांद्र H two S O four यानी इसकी उपस्थिति में सांद्र, ये सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में क्या बनेगा, प्लस क्या बनेगा। देखो यहाँ पर क्या बनेगा, देखो कितना आसान है। अभी देखो कैसे बताता हूँ। पहले तो ये देखो क्या है, C H three C double O H यानी एसिटिक अम्ल। ये क्या है हमारा, एसिटिक अम्ल, एसिटिक अम्ल। अभी थोड़ा सब्र कीजिए। ये क्या है हमारे पास, ये क्षार है। क्या है, क्षार है, यानी कि C two H five ethyl hydroxide, ये एथिल हाइड्रोक्साइड है। तो क्या है ये देखिए, ये हमारा अभी इसको मत इसको भूल जाइए, ये समझ के चलो ये वाला जो है अम्ल है और ये क्षार है। अम्ल और क्षार जब अभिक्रिया करता है तो क्या बनता है, जब अम्ल और क्षार अभिक्रिया करता है तो लवण बनता है और जल बाहर निकल जाता है। तो यहाँ पर समझो कि जल तो बाहर निकल ही जाएगा, जब अम्ल और क्षार अभिक्रिया करे तो जल बाहर निकल जाएगा। अब यहाँ से H two S O four गायब कर दो, देखो एच टू तो एच दो है, ये गायब कर दो, देखो इसे गायब कर दो, इसे, तो ये कट जाएंगे, और एक, एक ओ घटा दो, इसे घटा दो, तो इसको और इसको जो है घटा दो, तो हमारे पास क्या बचा, C H three C double O, देखो C H three C double O, ये तो चला गया, ये भी चला गया ये पूरा, तो सी टू एच फाइव बचा सिर्फ, सी टू एच फाइव। समझ में आया? समझ में बहुत ही आसान है। इस तरीके से रिएक्शन को पूरा करना था। चलिए दूसरी देखते हैं रिएक्शन क्या है। दूसरी हमको दी गई है, थोड़ा छोटा लिखते हैं जिससे कि आ जाए इसमें, C two H five B R plus K O H. ये क्या है, जलीय है, जलीय यानी लिक्विड है, ये यहाँ पर लिक्विड है, यहाँ पर प्लस क्या होगा, यहाँ पर ऐसे खाली कर दो और कुछ और रह जाएगा तो यहाँ पर ऐसे कर दो। देखो पहले तो ये क्या है हमारे पास, इस तरीके से है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा बी आर और के, तो यहाँ से देखो ये वाला, देखो इस, इसको ये जो चीज़ है ये बाहर निकल जाएगी, बाकी जो बचे वो यहाँ पर लिख दो। देखो C two H five O H ये बचेगा, बाकी बाहर क्या निकल जाएगा, वी के वी आर बाहर निकल जाएगा, बाहर निकल जाएगा, यानी कि पोटेशियम ब्रोमो ये बाहर निकल गया, यहाँ पर एथिल हाइड्रोक्साइड बनेगा। और ये आपको पता ही है ना, ये एथिल ब्रोमो था, ठीक है, एथिलीन ब्रोमो, एथिलीन ब्रोमो या एथिल ब्रोमो को, ये हमारे पास के ओ एच है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। नाम लिखते हो हिंदी में कि पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है और इसका नाम लिख सकते हो, ठीक है। इस तरीके से आपको अभिक्रियाएं जो है केमिस्ट्री में करना है। और इसके बाद, इसके बाद इसके देखिए क्वेश्चंस हैं, जैसे कि यहाँ पर धावन सोडा तथा मीठा सोडा का नाम व रासायनिक सूत्र लिखिए। अगला क्वेश्चन है कि द्विविस्थापन अभिक्रिया को उदाहरण देकर स्पष्ट कीजिए। संक्षारण क्या है, उदाहरण द्वारा समझाइए। साबुनीकरण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ये सारे क्वेश्चन हैं। और यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। टिप्पणी बताया गया रेडॉक्स अभिक्रिया पर, सजातीय श्रेणी पर, दहन अभिक्रिया पर। ये सारे टॉपिक्स हैं। देखिए ये थ्योरी, ये रासायनिक जो क्वेश्चंस हैं, थ्योरी हैं, इन्हें आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। अभी तक अगर याद नहीं किए तो बहुत जो है घाटा हो जाएगा आपका, बहुत नंबर कम आएंगे। इसलिए कह रहा हूँ कि अभी से जो इसकी थ्योरी भी कंप्लीट करो। न्यूमेरिकल्स और रिएक्शंस ये तो आपको समझने वाली चीज़ें आपने समझ ली, लेकिन याद भी थोड़ा बहुत करो, ठीक है, थोड़ा बहुत याद भी कर लो। जैसे कि धावन सोडा का सूत्र होता है N A two N A two C O three sodium carbonate होता है ना, तो इस तरीके से जो है इसके फार्मूले वगैरह याद करो। द्विविस्थापन अभिक्रिया किसे कहते हैं याद करो। संक्षारण क्या है, उदाहरण सही समझाइए, मतलब संक्षारण याद करो। जब कोई धातु अपने आसपास अम्ल, आर्द्रता, नमी आदि के संपर्क में आ जाती है तो उसमें जंग लग जाती है, ठीक है, अर्थात उसका क्षरण होने लगता है, इसे संक्षारण कहते हैं। जैसे कि लोहे पर जंग लगना, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। साबुनीकरण प्रक्रिया बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और टिप्पणी याद जरूर कर लेना, ठीक है। टिप्पणी अगर आप कमेंट करो तो मैं आपको जो है इसके जो इम्पोर्टेंट जो थ्योरी है, जो जो थ्योरी आती है बोर्ड एग्जाम में हर बार, वो मैं आपको समझा दूंगा, बता दूंगा, बहुत ही बहुत ही शॉर्ट तरीके से, ठीक है। चलिए चलिए अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते। और अगले वीडियो में हम जो इसके set 2 जो बी के है इसको भी करेंगे, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर नहीं किया है तो।